क्लास नमबर सिक्स टुडेइश कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्लास नमबर सिक्स लास्ट क्लास आफ को सब समझ में आ चुका है बाते तो खतम करनी है वाइंड अप करनी है तो आपको मैं बता दूं आज का क्लास इस टोटली मतलब बिट ओफ मिस्सलेनियस बोलो कि यार चोटे मुटे बात जो बज गए वह आज करने है और टॉपिक को कदम करने तो भया इतना इंपोर्टेंट होगा ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है पिर भी आपको जो कंटेक्स्ट पढ़ाव है उसी से रिलेटेट बात करेंगे पहले बताए यह सकता है जो को आज बताँगा है ऑलग हो इसे अलग हो सकता है कब होगा वो आज बताऊंगा बाकी तो अपने कर चुके और क्या बचा और कुछ क्लाश क्लास किये थे कि सिर्फ डवलु एसी सी पर माधा पोड़े थे और उसी साब से अपने एक संथ ओमवक दिये थे कौन सा नंबर आप मेरे को बता सकते हैं 12 ओके क्या 12 नंबर आप से बना एक बार डवलु एसी बोलोगे 11.81 जिता लोग किये हैं 11.81 आना चाहिए इस वेरी इजी सम्स टोटल करना है वेट्स निकालना है इंटू करना है अंसर 11.81 असान सवाल 12 एक बार एक बार आप मेरे को बस बताएंगे बाभू लोग कि अपने कौन सा कौन सा सवाल कर चुके हैं और कौन सा ओमवक दिये थे ताकि आज अपने जितना काम का और सवाल है वो कंप्लीट करे वर्क फिनिश करना कि वाण टू थ्री ओर फाइब शिक्स सेवन एट नाइन इस एलेवन ट्वेल वोंबगता है थर्टीन फोर्टी अच्छा सिक्स्टीन भी एक तरीके से करी लिए बता दिये ना उसमें का करना होता है ठीक है मतलब मोटा मोटी अपने वो इनीशियल जो सम्स होते हैं जो सिय यह वाले के लिए स्टार्टर्ज होते वह अपने खाली तो मतलब ठीक है अपने जितना करना चाहिए उतना कर लिए पीछे-पीछे वाले सवाल थोड़े लेंडी है और थोड़े से complicated है पट फिर भी उसमें से एक का दुक्का अपने मालूम है हम बत्तमीज है आप लोग भी बत्तमीज होई तो करके जाएंगे क्या दरकार है तो अपने लोग 2-3 जो सवाल और बन सकता है वो करेंगे बाकी तो और कुछ करना नहीं है अभी topic का heading देंगे last heading क्या था point number 8 था WA CC point number 8 था WA CC आज point number 9 देंगे और लिखेंगे marginal cost of capital आज एक नया heading देंगे point number 9 marginal cost of capital पढ़ाने में हमको दो मिनिट लगता है बड़ एक बड़ सुनतो ले क्या है marginal cost of capital what do you mean by the term marginal anyone बच्पन में पढ़ा है for one extra for one extra हमें सा यही पढ़ते थे unit यहाँ पे भी वही मतलब है marginal का मतलब होता है additional marginal का मतलब होता है additional additional cost of capital what do you mean by additional cost of capital कोई समझा था कि हमको कुछ बहुँ यह बोल रहो होगा topic मैं बदो company में already कुछ funds थे company को और funds लाना है तो जो और funds लाना है उसका जो cost है उसको क्या नाम देंगे marginal cost of capital अब अगर मैं कंपनी में कोई क्या बताइए अगर मैं कंपनी में कोई क्या बताइए अग्स्ट्रा फंड ला रहा हूं उतका जो cost है उसको marginal cost of capital अब एक सेगेंड रुकी का मैं एक एक्जामपल लिख रहा हूं आप बताइएगा इधर marginal cost of capital क्या है दिखते किते लों का दिमाग दोड़ता existing cost of capital लग रहा था मतलब existing cost of capital का मतलब पहले जो company में already क्या पड़ा है funds पड़ा है उसका खर्चाता 14% additional जो ला रहे है क्या funds उसका cost लग रहा है 16% what is my marginal cost of capital what is my marginal cost of capital 2% is absolutely wrong गलत very good answer is 16% तो चीए यही गलती होता है एक बार हरबडी में पूराने funds का कित्ता लग रहा था अच्छा नया funds लाएंगे तो खिरिफ दो लगेगा कि 16 लगेगा अरे 16 लगेगा दो पर थोड़ी काम हो जाएगा और फंड लाएंगे तोड़ा ज्यादा खर्चा लग रहा है कित्ता लग रहा है नया funds का 16 लग रहा है तो मतलब जादा कितना लग रहा है गलत वर्ड मार्जिनल का मतलब यह नहीं हुआ कि जादा कितना खर्चा लग रहा है मार्जिनल का वर्ड का मतलब क्या हुआ एडिशनल फंड लाने का कितना खर्चा लग रहा है तो एडिशनल फंड लाने का कितना खर्चा लग रहा है सोला तो मार्जिनल कॉस्ट अपिटल भी कितना हो गया सोला परसेंट क्या बूल ये लॉजिक क्लियर हो रहा है तो एक प्राइमा फेसी दिमाग में मन आता है यार कि वो दो एक्स्ट्रा जो लग रहा है वही है बट व इसी निकलता है यानि नया के नया केडि दिया वर रहेगा उनके वैलूस दिये वर एंगे वेटस निकालना है इंटू करना करना है अंसर करते हैं जो कोस्ट आफ कैपिटल में करते थे वही नाम सिर्फ मजिनल आगया क्योंकि एडिशनल वर्ट क्या बोलो logic हीट हो रहा है यानि marginal cost of capital means बताइए वापस से cost for additional funds cost for additional funds example existing 14 लग रहा था नया काज 16 लग रहा है तो m c o c क्या है 16 ही दो नहीं लिखेंगे बाद marginal cost of capital means cost of capital for additional capital over and above the existing one marginal cost of capital means cost of additional capital over and above the over and above the existing one example यही वाला उतारेंगे यही वाला उतारेंगे एक्जिस्टिंग c o c किता है 14 एड एड एडिशनल फंड का खर्चा किता लग रहा है 16 तो बताइए या way of calculation is same as w a c c way of calculation is same as w a c c way of calculation is same as w a c c करें एक सुन्दर सवाल इसके उपर आये क्या सवाल पर है कि एक इग्जाम्पल लिखाओं पहले एक इग्जाम्पल हो गया समझ में आगया वैसे इजी सा बाद है आई यह सम्स नंबर 22 पेज नंबर 12 सम्स नंबर 22 पेज नंबर रडी रडी 22 करें कंपनी का नाम एक स्वाइज इंकम अपने को फरक नहीं पड़ता जो भी हो प्रोवाइड जी फॉलोइंग इंफॉर्मेशन क्या इंफॉर्मेशन है पढ़िए ओ माई गॉड कंपनी में इक्विटी है और डिवेंशर्ज है कितना कितना है कि दो लाक और 2 लाक बारा परसेंट आंफटर टेक्स दिया है क्या कोश्ट होपरदेखिं आंनी ओलרגी आंफटर टेक्स कर दिया है तो अब आप मत बोलना वो जो चार परसेंट है उसमें वन माइनस टैक्स करेंगे नहीं दरकार है क्योंकि आल्रेडी आफ्टर टैक्स किया तो मतलब यह दोनों केडी और केई दे दिया ति companies considering an investment reversal के दिमाग में एक और तरीका आ रहा है बोल रहा है क्यों न और एक लाक रुपया लाया जाए बिजनस बढ़ाने का इच्छा हो रहा है और एक लाक रुपया लाना पड़ रहा है तो मतलब बताईए new capital कित्ता लाने का एक लाक बोल रहा है उसके लिए क्या लेगा ह खर्चा पे क्या यहां लिखा after tax pre-tax तो क्या मानेंगे pre-tax 10% interest rate दिया वह यानि एक लाक का खर्चा कितना लगेगा 10% before tax tax rate दिया वह गया एक बार बताओ तो 10 का 50% चला गया तो कितना बचा 5% 5% तो यानि एक मिनिट यह एक लाक रुपया लोन के तरीके से जो आ रहा है इसका cost कितना लगा केड़ी कितना है 5% कितना हुआ क्योंकि 10% तो pre-tax था post-tax कितना हो गया यानि एक लाक का जो लोन लिए उसका cost कितना लग रहा है 5% 5% कैसे आया 10% 1-tax rate done तो क्या यही additional capital है क्या यही additional capital है पूराना capital कितना था company में 4 लाक था क्या क्या विटेड एवरेज कर सकते हो 12 और 4 का वही टेबल बनाके पूरा तो old का मिल जाएगा cost और यह नया वाले का कितना लग रहा है 5% एक बार old वाले का बताओगे मेरे को अब यह एक बात बोलूं weights same है दो लाग दो लाग यहानि weights जद weights same होता है बच्पन में एक बात पड़ा होगा simple average भी कर सकते हैं जब weights same होता है तो we can do simple average दोनों का weights same है मतला बराबर है जब weights अलग अलग होता है तो वह बड़ा सा calculation करना पड़ता है जब weights same ही है यह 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 दोनों का नया वाले का कितना है पांच पॉस्चन नमर वन marginal cost of capital after tax कितना है वट इस M.C.O.C. एक्जिस्टिंग का आठ नया वाले का पांच तो marginal cost of capital कितना है पांच परसेंट यह तो है marginal cost of capital एक लाग लाने का खर्चा पांच पांच पॉराने वाले का आठ अब देखो तईसरा कोस्चन क्या पूछा ओ तीनों मिला के कितना है तो तीनों मिला के कितना है कैसे करेंगे तीनों लिख देंगे दो लाग दो लाग एक लाग पॉस्ट वेट्स इंटू अंसर के ड़न हो रहा है बाद आपको एक मिनिट मैं स्टार्ट करता हूं सबसे पहले पार्ट वन का अंसर बताईए पार्ट वन का अंसर कितने का अंसर अपने सिंपल आवरेज से निकाल दिये पट एक बार अपने को ध्यान रहे तो एक बार मैं पूरा लिख रहा हूं ठीक है क्या था सोर्सेज बताएंगे कितने का इकविटी और कितने का डिबेंचरी हैं दोलाग दोलाग टोटल चार्डर तो मेंट कितना हो जाएंगा अधा आधा पॉंट फाइव है तो कौस्ट क्या-क्या था इनका कौस्ट है है मूली है स्वेल्फ और फॉर तो डवलू एस इसी सी कितना हो गया कि यह कौन सा के हो एक्जिस्टिंग के हो यही मांगा था अपने से पार्ट नमबर टू मतलब मैं टेप विलर फॉर्मेट में भी करवा दिया पट लॉजिकली जाए तो अपने थोड़ी इतना कहानी दिखाएंगे उसको अपने तो स्मार्ट ली कर दिये होंगे अंसा तूरं जा रहा है माते में हम पार्ट टू कैसे किये अब बताओ तो पार्ट थ्री कैसे करोगे अरे सोर्सेज में आप क्या लिख दो इक्विटी डेट और लोन तीनों लिख लो अमांड बताओ अमांड दो लाग दो लाग एक लाग टोटल पांच तो वेट्स बताओ वेट्स तो पॉइंट पूइंट फॉर पॉइंट फॉर पॉइंटो पॉइंट तू मों कोस्ट बताओ हो कोस्ट थ्स नहीं बारा 845 तो डब्लू ए टी सी वेट डब्लू एसी से क्यो लिख रहे बात एक ही है कुछ भी लिखो आफ्टर टैक्स आ मताईए आफ्टर एडिशनल फंड्स के ओ कितना आया बस निकाल मेरा बात समझ में आ रहा है ना क्या किया पहले उससे पहले उसके बाद उसको मिला के है आसान है कि अगया आफ्ट लेवर एकना मुंस्टार्ट डैजर्ट सब आई इस इतना आसान है बोलिये बोलिये कितना आया इसका अंसर यहां पे ऐसेवन पॉइंट फॉर एक्जएक्ट है तेवन पॉइंट पॉर देखिए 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 इन्हीं नया अने से टोटल फंड का कैपिडल थोड़ा कम कॉस्ट कम हो गया क्योंकि वो थोड़ा सस्ता में आ रहा था यहां तक ठीक है क्या है पार्ट थ्री कंप्लीट पार्ट फोर पढ़ेंगे क्या बोलना चारा और कोई मेरे को तुरंत अंसर देगा एंसी क्यू का बीना किये सम्स देखते हैं किसमें दिमाग है बीना किये कुछ नहीं करना ना कैलकूलेटर यूज़ करना है ना बुक ना पैन सिर्फ दिमाग एट परसेंट अंसर इस एट परसेंट सोचिए कैसे दिमाग लगाई है थोड़ा अब अपने को स्मार्ट भी बनना खाली महनत नहीं करना महनत गदे लोग करते अपने स्मार्ट अपने गोड़े पैसे जानवर तो हैं चाहिए जोवियो फटा फट बताईए एट परसेंट इस दि अंसर सोचिए कैसे एट परसेंट इस दि अंसर सोचिए कैसे अरे बोल रहा है यह जो एक लाख है न यह इन दोनों से सेम रेशियो में आ रहा है तो अगर सेम रेशियो में आ रहा है मतलब यह और पचास यह और पचास तो यह धाई यह धाई यह धाई यह नि वेट्स तो अभी भी और कोश्ट भी तो अंसर भी अगर same proportion में जा रहा है यानि answer same रहेगा तो answer क्या हो जाएगा अगर एक लाग उस proportion में आता तो 8% क्या part 4 का answer 8% समझ में आया और अगर अच्छे से करना है कि भाई आप presentation बताईए तो क्या लिखेंगे अपने sources, equity, debt क्या लिख दो गए हैं amount, rupee 2.5, 2.5, total 5 what number 4 यहां क्या लिखोगे फिर weights, क्या रहेगा weights, 0.5 cost क्या रहेगा cost, 12 और 4, तो answer क्या हो जाएगा gain, 8% बट इतना महनत क्यों करें जब अपने logically सोच सकते हैं क्या 8 हाएगा बट एक बार ठीक है, दिमाग कम काम करें तो यह कर ले लिए answer आठ दिख्टे आएगा बोली क्या बोली क्या माट बीजन कॉस्ट और प्रेविड़न सब्सक्राइगा या अगर उस्ट तो प्रीसमार सान कला चीज़ बनी जो डस्टरेश्टी में करते ने कोई पार दिलन बार्ट में करते है अब प्रेविड़न लुट प्रेविए प्रेविड़न अब पूलो पूलो हो रहा है वेरी वेरी गुट तो यह असान टॉपिक हां एक दम असान तो यह अपने लोग का कवर हुआ मार्जिनल कोस्ट आव कैविड़ल का टॉपिक अब आएगा तो कर लेंगे अपने मार्जिनल कोस्ट आव कैविड़ल भी ठीक है और समस है क्या कैटेगेरी वाइस हाँ थोड़े से और एट्पटे तम से आईए ट्राइ करते हैं जोचन नंबर 23 पड़ेंगे सब कोई कि कव्चन नंबर 23 सब कोई पड़ेंगे यह से बीटा लिमिटेड का है पढ़ना चालू कीजिए ऑंसर तो कोशचन नंबर 23 पेज 12 आएए ऐसे करते कितना है और डिविडेंट पे आउट कितना है तो बताओ तो डीपीएस कितना हो गया डीपीएस चार रुपय का 25 परसेंट अब एक रुपया इतना सोचो वन फोर्थ होता है 25 परसेंट थोड़ा सा क्यल्कुलेटर के दुनिया से बाहर आओ बैठ नहीं हुई है आप लोग 2 प्लस 3 भी करते हैं किल्वेट माना वह इकडा मौल में करना पड़ता थोड़ा सा अगर पास्ट कैल्कुलेशन सोचेंगे कि 50 का 50 परसेंट क्या होता है और कल्कुलेटर में मारें तो बहुत गलत बात हाफ होता है आधा होता है पचास फेल्चwir वनफोर्थ या चार का average एक रुपया थोड़ा सा growth rate कितना है 8 और tax rate कितना है 30 फटर फटर बता यह company wants to raise क्या additional capital कितने का 10 लाग का 10 लाग का capital लाने का इच्छा हो रहा है जिसमें से 4 लाग कहां से लाएगा एक मिनिट एक मिनिट 10 लाग का capital लाना है जिसमें से 4 लाख लाएगा डेट से तो बाकी का 6 लाग का से लाएगा इकिडी से या समझ में restrictive बाकी का च्छाई मिनिट इकविडी से बोला ये जो चार लाख ला रहे नai इसने भी दो आदमी दो बात कर रहा है देखो आगे क्या बोला बोल रहा है कि दो लाख तक अगर तुम मेरे से रुपिया लेते हो तो हम उसका ब्याज कितना लेंगे तुम से दस पर बट तुम दो लाख से जैसी बियोंड लोगे हम कितना लेंगे उसके लिए यानि दो लाख तक का कितना लगेगा बट additional 2 लाग के ओपर कितना और चाहिए दो और चाहिए चार चाहिए total दो मिल चुका यनि और दो चाहिए इसका cost कितना लगेगा क्या बोलो समझ में आया बट ये दोनों कौन सा cost है pre-tax की post tax pre-tax तो अपने को क्या चाहिए post tax कितना tax rate था 30% बताइए 10 का 30% हट गया अब फिर इसे अब अपने calculateor में करते हैं 7% 10 से 30% गया सो 70% यानी 3% गया 15 का 30% गया यनी क्या बचा 70% यनी 10.5 क्या ये दोनों मेरे काम का काया की ये दोनों बन गया ये मेरे काम का नहीं ये वाट इससे ही ये निकला पहले बोलो 2 लाग का खर्चा कितना 7 अगला 2 लाग का खर्चा कितना 10 पॉंट है और ये 6 लाग का खर्चा कितना उसके लिए उपर डेटा था फॉर्मूला बताईए फॉर्मूला बताईए अरे गुरिविडेंट ग्रोथ रेट का D1 by P0 plus G into 100 यही तो केई होता है D1 कितना आया अपना एक रुपया ब्या ग्रोथ लेंगे कि नहीं मैं वहर बार बोल रहा हूं हो सकता है यह लोग EPS 0 पकड़े हो सकता है लोग EPS 1 पकड़े अपने कुछ भी लेके करेंगे अपने लोग को एक बार के लिए D0 पकड़ना चाहिए क्योंकि कोई information नहीं दिया वह तो बताईए D0 कितना आया था अपना एक रुपया इसमें कितने का ग्रोथ मारना होगा आठ परसेंट का यानि 1.08 divided by price कितना था 40 plus 0.08 का ग्रोथ निकाल लिए कितना आया के ही सब कोई निकाल लिए के ही कितना आया सब कोई दी जीरो वन प्लस जी से दी वन आया दिवाइड बाई पी जीरो प्लस जी कितना आ रहे है के एक्जैक्ट सब तो ठीक ही है 10.7 परसेंट आया गया तो अपने दी जीरो ही मानेंगे ध्यान रखना तो यहां क्या लिखे अजंचन बताईए अज्यूमिंग बोलिए डी जीरो इज इक्वल्स टू वन तो डी वन निकला लग से तो जो डेटा दिया वा था वो डी जीरो बताईए ना भीया इतना कानी किया आप मांगा क्या था पढ़िए तो क्या मांगा calculate after tax cost of equity निकाल दिये गया कितना 10.7 calculate डेट का cost डेट का after tax cost बताऊगे what is debt after tax cost seven ये दोनों ही तो है क्या ये दोनों ही है तो इन दोनों को क्या कर दो गलात इन दोनों का average कोई भी cost कैसे निकलता है average एड मत बोलो आप क्या बोलना चाहरे हैं ये दो लाग का साथ ये दो लाग का 10.5 यानि 4 लाग का 17.5 लग रहा बिल्कुल गलात concept यानि इन दोनो का weighted average बट weighted average करो simple average करो बात एक ही है क्योंकि weights are same बताइए साथ प्लस 10.5 divided by 2 तो weighted kd कितना हो गया weighted kd 8.75 सम्स में ये मांगा था ज्यान रखना exam hall में अगर kd मांगे यानि weighted average kd बोल रहा है पहला बार सम्स में 2 kd था तो दोनों का क्या कर दिये average क्योंकि 1 kd रहेगा option तो कौन सा वाला टिक करेंगे या दोनों का average निकालना होगा तो ये वाला point याद रहेगा क्या बोले हम बताइए अगर सम्स में 2 kd निकले और मांगे 1 kd तो दोनों का क्या करना होगा weighted average क्या बोलिए ये पूरा सम्स समझ में आया और क्या मांगा थ पूरा weighted average cost of capital कैसे निकालोगे बताओ कि बताओ sources क्या क्या है डेट वन डेट टू इक्विटी डेट वन का वैल्यू कितना है वैल्यू दो लाग डेट टू का दो लाग ये च्छे लाग टोटल दस लाग तो weights कितना हो गया अब फिर ये अपने करते है पॉइंट टू पॉइंट टू पॉइंट टू पॉइंट सिक्स से डिवाइड होगा तो सब पॉइंट के किदर आएगा by 1 टोटल 1 cost in percentage पहले वाले का कितना निकला था 7 टेन पॉइंट 5 टेन पॉइंट 7 तो डबलू ए सी सी इस ये पार्ट रीका क्या पूरा समस्मझ में आया पार्ट वन का अंसर थोड़ा सा टेक्निकल था वेटेड आवरेज करना था केडी का क्योंकि ये option में रहेगा ये option में रहेगा और ये जो आया वो option में तीन अंसर मांगा था केडी केई और केव कि हम पूरा समस्म कर दिये हैं आपको सिर्फ कॉपी करना है नहीं कॉपी नहीं करना है खुझ से करना है कि इजी सम्स काफी असान कि नाइन पॉइंट नाइन डू चलिए तो कितना लोग कोस्चन नमर ट्वेंटी कर सकता है देखते हैं सेम टाइप का सवाल अभी ट्राइब करेंगे ट्वेंटी मैं मदद नहीं करूंगा जो बना लिया उसको सो रुपया ही नाम कि जो सबसे पहले बनाएगा उसको सो रुपया ही नाम कैस देंगे क्योंकि फिर हम लाश्ट टाइम चॉकलेट देते लोग बोलते थे वह आमको सीग्रेट पीना था तो फिर हम से हम चेंज कर दिये अम बोला कैसी दे वही जिसको जो लेना लेगा अपना काइंड में नहीं देंगे पहले मैं सिल्क देता था अब बबली बांट देते थे 2020 आप अब बहुत जाधा चॉकलेट बांटता था आप मैं बोला चॉकलेट बांट के लाब नहीं है बच्चे लोग बोलते हैं वही हां को कुछ अलग आइटम खरीदना था ठीक है अपना सॉक सॉक पूरा कर सब्सक्राइब है तो रुप्या कैस पराइस जो परस्ट नमबर ट्वेंटी किया सेम एज 23 थोड़ा सा बढ़ा है बस क्यूंके बाइफर्केशन जाधा होगा देखते कितना लोग अपना दिमाग लगा पाते है थोड़ा कम बोलिए ओक अग अग पॉस्टर नमबर ट्वेंटी कि कहां से कितना रुप्या आगा है प्लीज ट्राइब पॉस्टर नमबर ट्वेंटी अजिए पॉस्टर नमबर ट्वेंट्चर नमबर तर। थंगपो इंट्ट को नियो को आपिए को कि जिसका पैटर्न रेटी हो बताना मेरे को भाईया मैंने पैटर्न रेटी कर दिया आप देख सकते हैं कि ताहर से कितना रुप्यार कि ताहर से कितना रेटी कर देख सकते हैं कि ताहर से कितना रेटी कर देख सकते हैं कि ताहर से किसी का पैटर्न रेटी हो तो बताना या पैटर्न रेटी है देख दीजिए पैटर्न रेटी येश एंदिए देख सकते हैं बनेके साथ में. चार भाग हरे. जदाओ ने कैसे इते मावत को. नहां रहुके. रहुके. तो ढ़ों के नाँ. इतना भी घते हैं मेन, नहीं के करे. बेटा नो इते हम जिखाओ. बटक कर दो बटक कर दो घते हैं. को मेले बता उ कि अना है, उंसे. यह तो बचाव तो तनी चार्डेट इस नहीं दोगा कि अम्हों थेखरें हा तो लुप करें नहीं है होट है किस्यों है हां है बेंड़ी ने जोड़ी के सब है यह तक नहीं डुलों कि अधिया है इसने पही होगे आधिए खाइस आधि आधि आधिस आधि है आधिए अधिट करहोगो इसको आधिखेज नके विटेज़ है कि यह दिखी उसको इतना बता हूं कौन सा पैसा कहां से आ रहा है हमको पार्ट वन का अंसर चाहिए आप टू-थ्री बता रहे हैं तू-थ्री तो दूर के बात है मुझे पार्ट वन चाहिए मैं कर रहा हूं पार्ट वन यहां ध्यान दो देखो आप पढ़े हैं समस में कितना रुप्या मांग रहा है दस लाक में कितना डेट से आ रहा है और कितना एक्विटी से आ रहा है वेरी गूड पहले तो 30% यानि 3,00,00,00 और 7,00,00 पहले ये बाइफरकेशन होगा तो लोग क् रहे है इस से पहले रीटेंड रंडिंग जून रहे हैं रुखिए पहले डेट और इक्विटी में बाटी है अब डेट में बात करते हैं डेट में बोला 1,80 तक तुम्हारा 10% ही खर्चा लगेगा जैसी 1,80 से उपर उठाओ गया रहे 1,80 से उपर कितना और चाहिए 1,20 तो देखो देखो 16 यह सब क्या है pre-tax डन एक मिनिट इस साथ लाख में भी bifurcation है इस बार इस साथ लाख में भी bifurcation है इस बार हो ध्यान रखो ध्यान रखो जहां पर गलतिया हो रही है उसको mark करो भी आयाम गलती किये इस साथ लाख में दो दस तो घर पे पैसा पड़ा था जिसको मैं क्या बोलता हूँ जिसके cost को क्या बुलाते है क्यार और बाकी का जो पैसा बचा माइनस करके कितना यह क्या होगा तब अगर पैसा equity से आ रहा है घर का पैसा इतना use कर लिया नहीं यह क्या है इसको बुलाते है new issue करना होगा ना share अगर equity से 7 लाख लाना है equity से 7 लाख में बोल रहा है 210 तुम कहां से ला सकते हो जो पैसा पड़ा है उससे तो बाकी का पैसा कहां से लाओगे नया shares issue करना हो तो यह हुआ pattern of raising financial दो ठोड़े डिवेंचर आया एक 10 परसेंट वाला एक 16 परसेंट वाला और एक return endings आया और एक new issue आया debt 10 परसेंट वाला एक 80 आया 16 परसेंट वाला एक 20 आया return ending दो दस आया और new issue चार नब्या यह पार्ट वन का अंसर है यह पार्ट वन का अंसर है पूलिए पार्ट वन सबको समझ में आया कि कहां से कितना रुपया आ रहा है अच्छा यह के आर होता है यह के ही होता है अभी तक हम आपको कुछ अलग बताया क्या दोनों में यानि दोनों क्या होता है सेम है कि नहीं तो दोनों का cost सेम तरीके से निकलेगा और सेम अंसर आएगा केड़ी बताइए पहले तो इसका केड़ी एकसी का केड़ी टैक्स रेट कितना है समझ में अगेर तो दसका अधा और यहां केड़ी आठ परसेंट यह पांच यह आठ तो एकसी का खर्चा पांच लग रहा है एक बीस का खर्चा आठ अब सिंपल एवरेज नहीं होगा क्यो के-ड सांद तर्विट निकलता है वैसे ही निकलेगा और जैसे के-ड निकलता है वैसे ही क्या निकलेगा यह से घुल्णा का रहेगा अभी तक मैंने अपको difference बताया ही नहीं दो नों में क्या होता है तो फटा फट बताईए के निकालने का फॉर्मूला जो इंफॉर्मेशन गिवेन है उससे डी वन भाई पी जिरो प्लस जी वह इधर भी हो गया तो एक ठोलिक देते हैं ताकि दूसरा निकल जाए बताईए डी वन कितना है एवरिवन डी वन कितना है एपिएस कितना था चार चार का 50% डिविडेंट यानि कितना दो रुपया दो रुपया डी वन कि डी जीरो डी जीरो दो रुपया क्या हो गया डी जीरो तो डी जीरो अगर दो रुपया है इसमें कितने का ग्रोथ मारना है कितने का ग्रोथ मारना है 10% यानि 1.1 मतलब ग्रोथ लेके इंटू 1.1 य यह क्या गया डिवाइड बाइड प्लस जी निकालो कितना यह वेरी गुड 15 परसेंट कि आया क्या 15 परसेंट देखे के तो के यार भी कितना होगा 15 आपको कुछ बताए ही नहीं हम लोगो तब तक हम लोग यही मानेंगे के यार से मैं बिल्कुल से मैं बोलो समझ में है सारा का कॉष्ट निकल गया गया सब सब चीज का इसका कॉष्ट पांच इसका आठ इसका पंदरा इसका भी पंदरा अब समझ देखते हैं क्या मांगा का डेटर्माइं पोर्ष टैक्स एवरेज कॉष्ट ओफ एडिशनल डेट यानि इन दोनों का क्या वेटेड एऐवरेज क्ये डी बताएए इन दोनों का करना आता है किव्येटवक एवरेज करना आता है कैसे करोगे टेबल बना दो और कर लो छोटा सा टेबल बना लो और कर लो अब जो भी आ रहा है कॉस्ट कितना हुआ 1.8, 1.2, टोटल 3 कितना परसेंट हुआ 1.8 divided by 3 0.6, 0.4 तो 1 कॉस्ट इधर 5, इधर 8 तो बताओ वेटेड ऐवरेज कितना है 6.2%, यह हो गया वेटेड ऐवरेज केटी जो पार्ट 2 का अंसर था इस अब इजी एक एक नंबर के लिए आ सकता है, इसलिए करवा रहा हूँ 6.2 वेटेड समझ में आया कैसे आया अब बताइए कॉस्ट नंबर 3 क्या मांगा केई और के आर एई तो निकल गया, 15-15, खत्म पार्ट 4 क्या मांगा ओवराल, पूरा टेवल बराने बना देते हैं, पूरा टेवल बताओ कैसे बनेगा, वो ही, सोर्सेस, क्या-क्या बोलिए सोर्सेस, क्या-क्या डेट 1 डेट 2 रिटेंड अंडिंग्स, न्यू इशू, चार चीज़ है ना, पहले बताओ ये, डेट 1 का कितना रूपिया है, एक अस्सी, डेट 2 का, एक बीस, रिटेंड अंडिंग्स, दो दस और ये, चार नपे, टोटल, दस, मैं बोलू, दस है टोटल, तो वेट कैसे निकलेगा, इस अब आप फिर से एक अलकुलेटर में कर रहे हैं, सुनिए, एक-एक डेसिमल आगे करना है, थोड़ा सा मैं बार-बार बोल रहा हूँ, आपको अगर दिमाग लगा हो, तो समझ में आएगा, दस से कोई चीज़ डिवाइड होता था, एक-एक डेसिमल ही तो इधर जाता है, यानि वेट्स हो गया, 0.18, 0.12, 0.21, 0.49, इसमें क्या कैलकुलेटर यूज़ करना, बट अपने क्या है न, थोड़े से बोंदू है, दिमाग में अपने, क्या बोले क्या चलता है पता नहीं, बट अपने ये सीली-सीली चीज़ नहीं सोच पाते हैं, ना कोई सोच वाता है कि यार कर लो, सब कैलकुलेटर यूज़ करते हैं, आप देखेंगे मेरे आज पस नहीं मिलेगा को कैलकुलेटर, इसका दो कारण है, पहला कि मुटा मुटी हम कर लेता है, दूसरा हमाल सी है, फट फट फट, यहां कोश्ट बताइए, कोश्ट बताइए, 5, 8, 15, 15, तो डब प्लीटर गार, तूसरा लीटस कि नहीं मुटीक। 12.36 है कि करेंगे हुआ हुआ है क्या सवाल होना भी चाहिए हुआ है हो गया है इतना असान असान सवाल है इस अब जेब में जाना चाहिए भी यह फटी भी नहीं होनी चाहिए आगे बढ़े आगे बढ़ूं क्या पका चलिए और समस्क्राइए ना थोड़ा सा ठीक है पुर्शन नमबर एट है एक एक और असान सवाल 18 को इंपोर्डेंट मार्क करेंगे आप अपने टर्म के लिए क्योंकि यह सेम कोस्चन आपके टर्म पर आएगा से आपको कैसे मालूं बस ऐसी बोल रहे हैं क्योंकि यह सवाल सिय में दो तीन बार पूछ लिया जबकि यह एकदम चिंदी सा सवाल है पॉस्चर नमबर 18 दम लॉलीपॉप सावाल 1880 रेडी एवरिवन एफिशियंट कॉर्पोरेशन कितने का कैपिटल स्ट्रक्चर है उसके कंपरी में ओ हो हो बोल रहा है हम चाहे जितना भी पैसा लाए हम 40 परसेंट से लाएंगे 60 परसेंट एक्विटी यानि 0.4, 0.6 इर्रिस्पेक्टिव अव दी अमाउंट क्या वेट समेशा 0.4, 0.6 रहेगा क्योंकि अगर मैं एक लाख लाता हूँ इसका मतलब 40, 60 है की नहीं अगर मैं 2 लाख लाता हूँ इसका मतलब 80, 120 चाहे कुछ भी हो मैं हमेशा रेश्यो क्या वरकरार रखूँगा 0.4, 0.6 यह बात आगे बोला भी कि presently the several alternative वो क्या सोच रहा कितना से कम रुपया लाने का 20 लाए वो सोच रहा 20 से अंदर अंदर रुपया लाने का हिच्छा हो रहा है और बोल रहा है कि हम कभी भी अपना present debt equity ratio को disturb नहीं करेंगे यानि हम कभी भी इसको 0.4 और 0.6 से change नहीं करेंगे और वो बोल दिया 4 प्रोजेक्ट, कितने प्रोजेक्ट दिये में 4, एक प्रोजेक्ट कितना है बदाए यह कैसा है 2,00,000 तक का मनला बोल रहा है अगर 2,00,000 रुपया लगाना पड़े तो कितना अगला प्रोजेक्ट कितना से कितना है 2 से 5 अगला 5 से 10 और आखरी वाला 10 से क्या यह 4 प्रोजेक्ट है क्या केड़ी दिया हुए पहले प्रोजेक्ट का और केड़ी दिया हुए दूसरे प्रोजेक्ट का ऐसे सारे केड़ी और केड़ी दिया हुए एक बर पता यह केड़ी क्या का दिया हुए 10,11,12,13 अब्वेस्टि जैसे जैसे अमाउंट बढ़ता है कोस्ट भी बढ़ता है तो कि दिसक बढ़ रहा है बट क्या बोला कितना रुपया ला रहे नहीं बस बोला दो लाक के अंदर अच्छा अगर दो लाख लाएंगे तो कितना टेर्स से लाएंगे और कितना इकुडी से लाएंगे पॉट्टी डेट से 60 अच्छा एक लाख पचाज जार लाते तो पॉट्टी 60 अच्छा एक लाख लाते तो पचाज जार लाते तो यानि आप दो लाख के अंदर जो भी लाइए हमको क्या परवा है डबलूडी और डबलूई तो 0.4.6 रहेगा मानते हो अच्छा ये पैसा के बीच में भी 0.4.6 ये ये तो क्या डबलूए सी सी आ जाएगा इस इंटू दिस प्लस इंटू दिस ये तो करते थे इस बार हम ऐसे टेबल बनाने की वज़ा है वैसे बना दिया चलेगा तो आपको वरना आप कैसे लिखते थे 0.4, 0.6, 10, 12 और इंटू करके करते थे हम बोल रहा है ऐसे लिख दिया तो इस इंटू इस प्लस इंटू इस यहां कर लो बताओ तो पहले वाले का WACC कितना आया 11.2 आया क्या 11.2 आया क्या अच्छा नेक्स्ट वाले का बताओ ऐसे सबका WACC बताओ पहले उतारना बाज में पहले मेरे को बताओ सब उतारेंगे बाज में पहले मेरे को बता तो 12.2 और आखरी वाला आया क्या देखो सारा WACC मैच किया मेरे से 11.2, 12.2, 13.2, 13.9 मैच किया विया सम्स में क्या मांगा था आईए पढ़ते हैं तो आप इतना काम क्यों करवाते हैं सेवा कर रहे हैं आगे बढ़ते हैं पढ़िए क्या बोला है कोशन नमबर वर calculate cost of the two project दो प्रोजेक्ट दिया है एक कितने का 6.5 का और एक 14 का पटापट बताईए 6.5 कौन से रेंज में लाई करेगा 5 से 10 5 से 10 वाले का खर्चा कितना लग रहा है तो अंसर कितना हो गया 13.2% अब जो सम्स मांगा उसका जबाब देगे यानि 6,50,000 अगर capital इंटर्डूस कर रहा है उसका कॉस्ट कितना लग रहा है 13.2 अच्छा अगला वाला 14 का बता दो कि similarly को 13.2 क्या आसान सवाल था एक नंबर के लिए बिल्कुल वे यह सीए वाले करते हैं सीए वाले चार नंबर के लिए करते हैं आपको एक नंबर के लिए करना हो इसी चीज है उनलों को लिखा के दिखाना है आपको थोड़ा फटा फट सिफ कैलकुलेशन करना है बट अभी समझने के लिए पूरा टेबल उतारना है और लिखना है एक मिलेट खत्म नहीं हुगा पार्ट टू कर लो पहले फिर करेंगे पार्ट टू क्या बोला पड़ी फिर उतार लेंगे ना पूरा मेट समय तूँगा ओहो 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 बोल रहा है धन्दा में कितना भी रूप्या लगाए हम कमा कितना सकते है देखो देखो हम कमा कितना सकते है 10% आप्टर टेक्स रिटर्न मतलब कमाई कितना कमाई है 10% तो बोल रहा है इन 4 में से कौण सा कौण सा प्रोजेक्ट कर सकते है अगर तुमारा कमाई 10% है तो तुम इन 4 में से कौण सा कौण सा प्रोजेक्ट कर सकते है पताओ सोच समझ़के Very Good Answer Is कोई भी प्रोजेक्ट नहीं करेंगे क्यों औरे सबसे कम खर्चा यारा पॉइंट दो लग रहा और आप और रहे कमाएंगे दस परसेंट तो हम घटा करके घजन्दा करें करने का दरकार यानि आई विल नॉट एक्सेप्ट एनी अच्छा एक और लाइन लिगा और सुइफ बोल रहा है अगर आफ्टर टेक्स रिटन कितना हो जाए 13.5 तो कौन सा कौन सा करोगे बुड़वक लास्ट वाला नहीं करेंगे क्योंकि 13.5 मेरा कमाई है यानि लास्ट वाला छोड़के बाकी आप कोई भी बोली हम धंदा करने को राजी है लॉजिक समझ में आ रहा है धंदा कौन सा करेंगे लास्ट वाला छोड़के हम सारा कर लेंगे कैस सारा बात समझ में आया आपको प्लीज अब आप उतारिए औ आपको तो सर्कल करके आना है तो पाट 2 का अंसर क्या हो गया पहला वाले का नो प्रोजेक्ट और आप टू का जो सेकेंड पाट था उसका अंसर हो गया फॉर्स्ट थ्री और यह पार्ट वनकांस प्लीज कंप्लीट कोश्चन नमबर 18 वेरी वेरी इंपोर्टेंट सब्स क्यों लगा है आपके टंब में आएगा यह अब अच्छे बच्छे आपको यह कंटा पड़ ले पीछ कर अग्यों छेयरे आपके निया कैने जुक्ष घाएगा है अग्यों आपकी एग पार्टेंगें कि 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 मेरे हर चैप्टर में आपको प्रीवियस चैप्टर का एक सम्स मिलेगा तो इस से पहले कौन सा चैप्टर किये थे वहिया टाइम वैल्ली ऑफ मनी यहने तो ट्वेंटी फोर क्याना आपको रिवाइस करवाएंगा जो अपने पहला दो बेसिक्स क्लास में किये थे तो बेसिक्स क्लास के कंसेप्ट पढ़के आप 24 ट्राइगे 24 ट्राइगे 24 जिए नेक्स्ट क्लाज डिस्कस करूंगा और नया चैप्टर चालू करूंगा आज सिर्फ एक टॉपिक कराऊंगा और एक सम्स कोश्चन नमबर 17 करेंगे और उसका टॉपिक पढ़ेंगे पहले पढ़ाऊंगा फिल सम्स नमबर 17 करवाऊंगा ठीक है बस उसके बाद छुटती या सब्सक्राइब तो बहुत थंड़ा हो गया है एक टुकर देते हैं कि हम तो आप के बनें इसका रहे हैं कि रेड़ी 24 is your homework अब तो कुछ चिकीने चुने सवाली बचे थे सारा ही करा देते भाईया जोस है आप में नहीं भी है सारा का नहीं है इतना मत बोलिए ठीक है जाकी सारा इतना काम का नहीं है एक और काम का है 17 नमबर वो मैं कर रहूंगा फिर तो कितना ही बच गया पहले बताओगे नहीं मैंने 16 बोला आपको करना नहीं है 19 नहीं करना 17 भी टिक कर रहा है नहीं नहीं करेंगे अज कोई बात नहीं कर लेंगे अपने सिर्फ क्या-क्या नहीं किये मालूम 15 16 1921 सिर्फ चार सम्स बचा है बागी तो अपने सिय जितना पढ़ी लिए तो वह चार सम्स थोड़े बड़े बड़े हैं पेचिदे हैं कोई बात नहीं किये तो चलेगा अब अपने करेंगे ताकि अपने को पता चले आपका क्या कमांड रहा इस चैप्टर में बाकी तो अब एक सम्स बचा 17 नंबर और आज का क्लास खत्ब सत्रा नंबर से पहले लास्ट हेडिंग आज का पॉइंट नंबर टेन अंख्री टॉपिक अंद चैप्टर इस ओवर किल पेंगे एंडि चैप्टर ईजोवर को area कि यहिंद नंबर ऩउइंट लिखेंंगे या क्या कोउस्ट एटेंड अंनि मिवल्ड आज इंगे कोउस्ट आफ़फ रिटेंड अंनिंग्स कोउस्ट एइटेंड अंनिंग ready k r लिखे k r is always equals to k e except k r is always equals to k e except k r is always equals to k e except number one except number one when there is flotation cost when there is flotation cost 4-5 line number two when there is personal shareholders tax rate is given when there is personal shareholders tax rate is given when there is personal shareholders tax rate is given two two not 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 one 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 topic is three line कुछ इशू करते हैं, उसको खर्चा लगता है, उसको फ्लोडेशन कॉस्ट रहता है, क्या Retained Earnings, PL से Balance Sheet में जाता है, यानि ये तो एक Book Entry है, इसको तो कुछ ऐसा थोड़ी हो रहे, एक आदमी पकड़ रहा है, Retained Earnings और ठेक रहा है कहीं, ये तो अपने सिर्फ Entry मारते है Transfer करते है Balance Sheet में, यानि क्या इसको करने के लिए, कोई Commission देना पड़ता है किसी को, नहीं, बट नया Share Issue करने के लिए, Underwriting Commission पड़े होंगे, आप थोड़ा Shares वेर्स करेंगे, तो क्या देना होता है, Commission's देना पड़ता है, तो Flotation Cost कब लगेगा, जब KR निकालोगे, कि KE निका लोगे, Only when you calculate KE, only when you calculate KE, क्योंकि KE का मतलब होता है, नए Shares का खर्चा, क्यार का मतलब होता है, घर के पैसे का खर्चा, by the way, दोनों सेमी होता है, क्योंकि दोनों मालिकों का पैसा, but एक पॉइंट पे अलग होगा, जब क्या लग रहा होगा, Flotation Cost, तो जब Flotation Cost लगेगा, त तो I know Dividend Growth Model, Dividend Growth Model मारते हैं, तो बताइए, फॉर्मूला क्या होता है, एक बार पटाफट, D1 by P0, अच्छा, Flotation Cost है, माइनस F करते थे नीचे से, प्लस G, इन्टू 100%, बट जब KR निकालेंगे, तो क्या फॉर्मूला होगा, बताइए, ट्राइ लीजे, D1 by P0, प्लस G, इ जानी, चाहे Flotation Cost दियावा हो, फिर भी, KR निकालते समय नीचे, माइनस F, नहीं कर, एक बार Mathematics थोड़ा दिमाग में लगा के बताओ, कौन सा बड़ा आएगा, केई की केई, कौन सा जाधा आएगा, बुड़वक लो, केई वेसी आएगा, केई वेसी आएगा, ये छोटा ह हो गया, डिनॉमिनेटर और, तो अंसर बड़ा हो गया, और दूसरा लोजिकली सोचिए ना, केई निकालते समय एक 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 एक्स्ट्रा खर्चा और लग रहा है, कौन सा, फ्लोटेशन कोस्ट, एक एक्स्ट्रा खर्चा और बीर करना पढ़ रहा है, कौन सा, फ्लोटेशन क के लेंगे कैसे हैं फ्लुटेशन इंगोर करके और अगर सीएपियम मोडल है तो क्या करेंगे तो के यी का फॉर्मुला क्या था एक बार बताओ वह चोटा वाला आरेफ पला बोलो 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 R F plus R M minus R F into beta एक छोटा का फॉर्मुला R M plus R M R F plus R M minus R F into beta K S E निकलेगा बट अगर अब flotation cost है एक मिनिट वापस से ध्यान से थोड़ा सा लोजीकल अगर flotation cost है तो again K E will be greater than K A क्योंके flotation cost है suppose यह 21% है suppose और मैं आपको बोल रहा हूँ flotation cost 2% का है company में कितने % का है तो बताओ K R क्या होगा सोच के थोड़ा सा logically मैं आपको बोला मेरा return 21% 21% हो K E K E कितना हुआ 21% कैसे आया भूल जाओ 21 लाया अब अब हम बोल रहा है K R निकालना है और 2% का क्या है flotation cost तो K E R कम होगा की बेसी होगा K E से K R कम होगा की बेसी होगा कितना कम होगा 2% कम कर देंगे कितना परसंट कम कर देंगे यानि इसका 98% ले लेंगे करो तो 21 का 98% करो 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 21 का 98% 20.58 यानि कैसे फॉर्मुला क्या हुआ बताओगे के जैसे निकलता है निकल गया क्यार निकालते समय मैं लिखूंगा के ब्रेकेट में 1- flotation cost in percentage दिया वह flotation cost in percentage दिया वह के जैसे निकालते समय के ब्रेकेट में 1- flotation cost क्या समझ में आ रहा है flotation cost से कम कर देंगे अगर 2% का flotation cost है तो 2% से expectations कम कर देंगे क्या बोलो logically समझ में आया यानि अगर dividend growth model यानि कि myron वाला sums है myron का उचार formula वाला sums है तो हर sums में क्या करोगे F- करेंगे और यहां माइनस नहीं करेंगे बट अगर C-A-P-M model है तो sums को ऐसे करेंगे क्या दोनों तरीका समझ में आ रहा है यह कब करते हैं myron gordon वाले time यह कब करते हैं william sharp C-A-P-M क्या done है बात आप लोग को दोनों please उतारिये when there is flotation cost और यह sign b k e is greater than k r k e is greater than k r जब k e निकालेंगे तो flotation cost किसे माइनस करेंगे जब k r निकालेंगे flotation cost माइनस नहीं रहा है बट अगर C-A-P-M से आ रहा है तो normal k e निकालके k r निकालते समय उसको flotation cost से कम करते हैं जनरली आपको फैला वाला है देगा उस्ता वाला भी ज़िता है चाहिए भी खावार चाहिए पर माइनस flotation cost रहा है same goes for personal shareholders tax rate एकदम same ज्यान से सुनना इसमे तो सिर्फ एक ही चाहिए यह model हो चाहिए model हो एक ही काम करना है ज्यान के सुनना when there is personal shareholders tax given what do you mean by personal shareholder tax मतलब shareholder का जो खुद का taxation क्या shares खरीदते लेते समय कोई tax लगता है हाँ भीया लगता है जिसको capital gain tax बोलते हैं आप थोड़ा दिन में पढ़ेंगे आप वहता है 5 sources of income होते हैं थोड़ा बहुत तो याद होगा पांच sources of income होते हैं house property, business and profession capital gain, other sources यह सब सुने हैं तो बोलो ना खुदा सब सुने हैं इसा क्यों बोल रहे हैं salaries यानि कि personal shareholder पे taxation लगता है कब जब shares लेते बेचते अगर मैं आपको बोल रहा हूँ again केई जैसे निकालते हैं केई जैसे निकालते हैं वैसे निकालोगे के आर पे क्या वो personal shareholder tax का effect आएगा कि केई पे आएगा सोच समझ के जबागए क्यों केई पे आएगा क्यों केई पे आएगा, केई लेते बेचते हैं के आर तो अगेन क्या है, एक book entry तो इसमें कोई personal shareholder tax नहीं लगता है, इसमें personal shareholder tax लगता है, तो अगर केई मैं again 21% निकाल दिया, by ये model, क्याए by वो model, केई as learned, जैसे पढ़े, बट के आर निकालते समय अब क्या करोगे again, जैसे मैं example वापस थे, 21% का केई था, 30% का personal shareholder tax rate, 30% का personal shareholder tax rate, तो बताईए के आर कितना होगा, एक मिनिट बाद बताईए, के आर कम होगा कि बेसी होगा केई से पहले ये बताईए, कम होगा, क्यों कम होगा, logical, logically बताईए, अरे इसमें एक extra taxation लग रहा है, तो इसमें खर्चा बेसी है, इसमें taxation नहीं लग रहा है, इसमें खर्चा कम, अच्छा taxation नहीं लग रहा है, तो क्या करूं मैं, मैं बोलू, केई से, वो taxation हटा देते हैं, कैसे हटा होगे, 1- personal shareholders tax rate, जैसे यहां किये थे, 1- flotation cost, एकदम से, मतलब flotation cost के साथ जैसा करते थे, वैसा ही इसके साथ करने, के आर हो गया, के, ब्रैकेट में, 1- personal shareholders tax rate, कुईक रिवीजन एक बार, सथ से पहले, flotation cost दिया वह है, तो dash will be greater than dash, के will be greater than के, when there is personal shareholders tax, के will be greater than के, अगर दोनों ही नहीं है, तब, तब, इक्वल, ध्यान रहेगा, यह आपका MCQ के लिए, मतलब अगर flotation cost है, तो के is greater than के, प्रोर्सनल shareholder tax rate है, तो के is greater than के, अगर दोनों ही नहीं है, तो, के is equals to के, और कैसे निकलता है, वो इतना काम का नहीं, में, आपको formula याद रखना है, बट logically समझ में आ रहा है, क्यों, एक question करेंगे, 17 और अलविदा कहेंगे, 17 नमबर एकदम, same type, आप चालू कीजिए, इसमें तो बोलिए गई मत भी, आपका मदद चाहिए, answer to question number 17, page number 8, बस आखरी, खतम करते हैं अप टॉपिक, आज ये chapter को समाप्त किये, this calls for a party, सनीवार को कोई chapter खतम होता, तुम बहुत खूस होता, Saturday है, Saturday अतलब कर जब, कितने लोग Saturday तास वास खेलते हैं, anyone? कोई तास नहीं खेलता है, जा, तुम लोग तास तो खेलता ही नहीं होगा, ऐसे भी, खेलती है, बहुत बड़ी है, खेला करो, गुड प्रोफेशन, तेरा भाई तो बहुत खेलता है, पढ़े, पढ़े, ABCD Limited wishes to raise, कितना finance? 20 लाग, वापस से वोई, 20 लाग में bifurcation कैसे कैसे, देखिये तो, कितना debt और कितना equity पहले वो पढ़िये, retain ending छोड़िये, बोलिये, 25% debt, 75% equity, तो debt हो गया 5 लाग, equity हो गया 15 लाग, इस 15 लाग में, retain endings कितना पढ़ा है, चार लाग, तो new issue कितना हो गया, new issue, 11 लाग, बोलो इतना समझ में आया, 15 लाग में, 4 लाग तो घर पे ही पढ़ा है, तो नया कहा अतना मंगाना है, 11 लाग, इस 5 लाग में भी कुछ बोला है गया, बोला 2 लाग तक का खर्चा, 10% है, 2 लाग से उपर, यानि कितना और, 3 लाग का खर्चा कितना लगेगा, 13%, तो 10% debt, और एक हो गया 13% debt, correct, 10% debt, और एक 13% debt, eps दिया है, dividend payout दिया है, expected growth rate दिया है, current market price दिया है, company tax rate दिया है, शेर होल्डर्स personal tax rate दिया है गया, यानि यह पहला समसाया है, जब क्ये के आर सेम नहीं हो, calculate post tax average cost of additional debt, पहले केडी निकालते हैं, बाकी बात छोड़िये, कि नगे बदाई यह 2,000,00 का कीड़ी कितना 200 पर शेंट है न यह the pre-tax बीज नहींं आ थीस से टी पर सिर्ट गवार का टैक सरीट ठीक तुम है तो 30 पर सिर्ट में पर सेट कासी ये निकालव तो तेरा का तेरा का करो पोस्ट टैक्स यहां इसके लिए काल्कुलेटर यूज कर सकते हो थर्टीन का वन माइनस टैक्स अरे 13 का 30% हटेगा न 9.1 आया क्या आया क्या 9.1 औरे हाँ भी नहीं बोल रहा है आ गया बट ये दोनों मांगा कि इन दोनों का वेटेड आवरेज मांगा अभी सीखे वेटेड आवरेज कैसे करते हैं ये 2 लाग के लिए 3 लाग के लिए तो दोनों का केड़ी बताओ कि वेटेड आवरेज केड़ी बताओ आप लोग जो समस मांगा एकदम सेम चल रहा है यहां यहां इसा तो तीन सार सवाल में हो गया हां तो मतलब इंपॉर्टेंट है यह चल्दी करो इस कंप्लीट और कॉस्ट आफ केबिटल है कि पूरे आई के 8.26 आया क्या 8.26 आ गया आगे बढ़ सकते हैं चलिए next part calculate KD and KE क्या KE और क्यार सेम होगा oh my god इस पहला सम्स में अलग होगा पहले क्या निकालोगे KE पहले क्या निकालोगे KE कैसे निकलेगा वही घिसा पीटा फॉर्मला दियाव है यूस करेंगे EPS कितना है EPS कितना है 12 क्या अधा जाधा क्या D0 पकड़ूं की D1 पकड़ूं D0 तो growth देना होगा क्या और market price कितना है 6 और growth rate कितना है 10 तो बताईए केई का formula फटाफट सब कोई D1, D1 कैसे निकलेगा 6 into 1.1 6 into 1.1 divided by divided by 60 plus 0.1 into 21% तो अपना जो एक्जामपल ले रहे थे 21 का वो सच होगे 21% आया क्या क्यी 21% बोलिये क्यी 21 आया तो क्यार को भी 21 लिखना है का अच्छा हो रहा है लिख दूँ नहीं बट इस तंस में अलग होगा कैसे अलग होगा बताईए 21% bracket में क्या होगा 1 minus personal shareholder tax rate यानी 0.2 20% 16.8 क्या बोलिये पहला सम समझ में आया जहां अलग हो रहा है 16.8% इजी स्टा पार्ट थ्री क्या मांगा है overall क्या करे बहिया टेबल बना दीजे न sources क्या क्या, sources है एक 10% diventure एक 13% diventure एक retain endings है और एक new issue है चार चीज़ है ये 2,00, ये decimal में आएगा टोटल वीच लाएं वेट्स निकाल लोगे है पॉइंट वन यह डेसिमल में आएगा 3 वाइ 20 कितना आ रहे है 15.2 और आखरी वाला 0.5 551 कोस्ट क्या क्या है कोस्ट फटा फट बदा यह पहले वाले का कितना निकला दा सेवन इसका 9.1 इसका 16.8 और इसका 20 वन तो डबलू ए सीसी और दिस कम्प्लीट यॉर चैप्टार तो एक सम्स होंबक है आपका 24 विच बेज़ड वैल्ली ओफ मनी डू ट्राइग जैसा आपने का वह जल्दी छोड़ दीजेगा तो एक गंटा 14 मिनिट पढ़ाया और छोड़ दीजेगा नहीं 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 27 नहीं आएगा कभी भी एवरेज इनके पार कैसे जा सकता है साथ और 21 के बीच में अंसर आएगा कि 16.9 आ रहे हैं कि 975 तो 98 वगड़ लेते हैं 16.98 कैसा लगा चैप्टर इजी काफी असान पता है इसको वन ओव दी टुफेस चैप्टर बुलाते हैं क्योंकि सबसे टुफ चैप्टर में गिना जाता है मैं आज बता रहा हूं आपको यह सबसे टुफ चैप्टर था तो वी अब कंप्लिटेड वन ओफ दी टुफेस चैप्टर इन आर करी किलों अब टेंशन मत लिजी आगे और असान असान चैप्टर आने वाले हैं तो लेट उस गो होम किसका 23 का 23 का 23 का अंसर 9.92 23 टाटा